दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तयार हुझे नहीं लगता इस स्पिच में ज्यादा बदलाव आएगा टॉस का जीतना या हारना ज्यादा महत्वपूर नहीं इस स्पिच पर और ये रहे दोनों टीमों के खिलाडी जो इस स्वागत है सबका इस शांतार स्टेडियम में फील्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोश से उनका स्वागत करते हुए चलिए सब तयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए ग्याप में खेर दिया है दो रन की कोशिश होगी यहां बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच हवा में शॉट केला है वाफ फील्डर मौजूद नहीं चार रन बढ़िया टाइमिंग खुपसोरती से गाब ढूंदा बैट्समन ने चलिए देखते हैं कि अगली गेंज स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी खराब शॉट सेलेक्शन बिल्कुल समझ नहीं पाए गेंज को इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है बल्लेबास का ये खराब शॉट और फील्डर के लिए ये एक असान सा कैच बहुत ही खराब शॉट ये तो गेंदबास ने चक्रव्यू रच रखा था जिस तरह मचली फसती है जाल में उसी तरह बल्लेबास फस गए इनके जाल में बॉलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ उन्दा शॉट लाजवाब प्लेस्मेंट फील्डर तो वहाँ दर्शक बने रहे गए ये इन सीधा बल्ले के बीच से निकली वहाँ पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है बल्ले बाज अपनी पहली गेंट की तयारी करते हुए जिस तरफ इन्होंने मारा है उस तरफ की बाउंडरी बाकी के बाउंडरी के मुकाबले बहुत ही लंबी है फील्डिंग में परिवर्तन बढ़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बाज उन्दा शॉट गेंट बास की कोई गलती नहीं मगर फिर भी चार रन इसे कहते हैं पर्फेक्ट शॉट बढ़ी अखेरा है बॉलर्स को अपनी लाइन का ध्यान रखना होगा और ये मैक्सिमम गेंट जाएगी बाउंडरी के उपर से चक्खे के लिए बल्ले बाज ने गेंट की लेंज जल्दी पिक कर ली थी जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्विंट विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोक सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से उठा दिया है छे रन जैसे ही बैक पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि ये छे रन है पूरी तरह नियंतरन में थे बल्लिबास ये रही पारी की आखरी गेंद आपके सामने बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेश्या हमारे सामने है देखते क्या इस शुरुआती विकेश्या बहुत ज़रूरी होंगे फील्डिंग टीम के लिए वर्ल्ड क्रिकेट में इनकी आक्रमग बल्ले बाजी से जाने जाते हैं ये बढ़िया शौर अगर तेज दोड़ें तो दो रन मिल सकते हैं यहाँ इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्विंट विकेश्या रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोख सकता एक एक्स्ट्रा रन चुराने से सीधा फील्डर के पास खेल दिया है गैप धूरने में आ समर्थ क्या शादार छेरन मारा है तेल को कुछ कर दिया परले बाज ने ये शाट मार कर हवर में खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्ले बाज पूरे नियंतरन में थे वहाँ क्या रोमांचक मैच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे है और ये उठा के खेल दिया है बोल सीधा फील्डर के पास और ये क्या चाउट बल्ले बाज तैयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है बैटिंग पावर प्ले की समापती कप्तान अब दो से ज़्यादा फील्डर्स इनर सरकल के बाहर लगा सकते हैं अब बन्ले का किनार और गेंद सीमा रेखा के पास जाती हुई क्या बन्लेबाद फिर से बाउंडरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं बढ़िया टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्लेबाद दो रन का कॉल देते हुए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन टो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से बढ़िया शॉट और गेंद सीधी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई बढ़िया फॉर्म में लग रहे है बल्लेबाज काफी तेज दोर लगाई है पहले रन के लिए यहां हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहां दोनों बल्लेबाज इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्विंट विकेट्स रही है के मानों ऐसा लगता है के कोई इने नहीं रोग सकता एक एक्स्टा रन चुराने से दोरं का कॉल इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक एक एक्स्ट्रा रन चुराने से बदकिस्मत रहें वहाँ बॉल सीधा फिल्टर के हाथ में Let's congratulate our man of the match